हेलो स्टूडेंट, आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ semester 5 के ऊपर है। कुछ बातें मुझे डिस्कस करना जरूरी था और semester 5 वाले बच्चों के कमेंट में काफ़ी क्वेरी आ रही है कि सर आ, मेरा आ, इसमें कैसे करना चाहिए, एग्ज़ाम मेरे क्लैश हो रहे हैं, कुछ तो बहुत तरह के क्वेश्चन हैं, उन सभी चीज़ों को देखेंगे। अब मैं सबसे पहले बात कर लूँ हमारे पास semester 5 में है क्या। कुछ बच्चों को तो शायद सब्जेक्ट भी नहीं पता। मैं bcom, अगर मैं पहले ऑनर्स की बात कर लूं, सबसे पहले एक सब्जेक्ट है आपके पास financial management, कंपलसरी है। दूसरा सब्जेक्ट आपके पास है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, कंपलसरी है। तीसरा सब्जेक्ट आपने ऑप्शनल में अगर मैनेजमेंट अकाउंट लिया है तो ये आ जाएगा। और चौथा सब्जेक्ट आपका एचआरएम हो गया या फिर कोई अदर मैं लिख देता हूं जो कि आपके अपने अकॉर्डिंग आपने चूज किया है। और साथ के साथ काफी बच्चों का मैंने ये नोटिस किया है कि बैक भी आया हुआ है, बैक आया हुआ है। और एक ही सब्जेक्ट मुझे ज्यादातर देखने को मिला है semester 5 में, दैट इज income tax में बैक है, ठीक है। सेम अगर हम बात करें इधर दूसरे साइड bcom प्रोग्राम की बात अगर हम करें तो सर bcom प्रोग्राम में नंबर 1 बच्चों के पास financial management है या ऑप्शन में उन्होंने लॉ चूज कर लिया होगा। नंबर 2 बच्चों के पास पीओएम हो सकता है या एचआरएम चूज कर लिया होगा बच्चों ने। नंबर 3 बच्चों के पास principle of micro economics compulsory है sol के अंदर और काफी बच्चों के पास ऑप्शन भी है। नंबर 4 कई बच्चों के पास ना जीएसटी भी है और समय इसके अंदर भी बहुत सारे बच्चे जो पास नहीं हो पाए हैं income tax में लास्ट टाइम पे उनकी ईआरआई हुई है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि semester 5 में अगर आप एक भी सब्जेक्ट में नहीं पास होते तो आप वहां पे पास नहीं माने जाते, आप फेल ही माने जाते हो और आपके लाइफ का 1 ईयर पूरा का पूरा बर्बाद हो जाना है, पूरा लाइफ, ठीक है ना। सेमेस्टर 3 में 1 में था तो 3 में दे दिया, 3 में था तो 5 में दे दिया, अब मौका नहीं मिलेगा आपको, यानी एक भी पेपर, यानी आपको सारे के सारे एग्जाम जो पेंडिंग हो चाहे करंट वाले पास करने 100% मैंडेटरी है। और आज तारीख है 18, जिस दिन वीडियो डल रही है, आपके एग्जाम जो स्टार्ट है, मान लेता हूं आपके पास 25 से 30 दिन है, तो उसको किस तरीके से टेक केयर करें, उस प्रेशर को किस तरीके से देखें, हम कैसे लें। सबसे पहले आपने जो भी अभी एक्स्ट्रा एक्टिविटी कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, मेरे हिसाब से उसको अभी थोड़े टाइम के लिए क्विट करना चाहिए और आपको तीन चार घंटे रेगुलर आपको इन सब्जेक्ट्स के ऊपर लगाना पड़ेगा। तीन से चार घंटे अगर आप शॉर्टकट ढूंढोगे, पहले सेमेस्टर चार में चलो नहीं हुए तो एक मौका है छह में, लेकिन अब आपके पास नहीं, कुछ भी ऊपर नीचे हुआ आप पास नहीं होगे। और इसमें कुछ सब्जेक्ट ऐसे भी हैं जो कि प्रोग्राम वालों को स्पेशली बता दूँ मैं, जो सब्जेक्ट आपके सारे ऑप्शन में है, कोई भी कोर सब्जेक्ट नहीं है, उसका रीचेकिंग भी नहीं होता है पेपर का, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। इसमें ईडी भी है एक, कुछ बच्चों ने ले रखा हो, जैसे मैंने अदर बताया, जीएसटी है, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट है, ये सारी चीजें, ठीक है। रीचेकिंग भी मना कर देते हैं वो लगभग लगभग। तो ये पूरा सिनेरियो है। अब बच्चों का सबसे जो मेन डाउट है ना, मेन डाउट जो मैं फेस कर रहा हूं सर, income tax को लेके है बच्चों का डाउट। पहले तो मैं बता दूं सर, financial management, ठीक है, थोड़ी वीडियो लंबी होगी लेकिन कोई बात नहीं, जानकारी चाहिए तो थोड़ा लंबा टाइम देना पड़ेगा। Financial management सर, इसमें जैसे यूनिट वन है, यूनिट टू है, यूनिट नंबर थ्री है एंड यूनिट नंबर फोर है और last one unit number five है। सबसे पहले हर बच्चे को मैं सलाह देता हूं कि पहले आप यूनिट नंबर थ्री करें, जिसके अंदर चैप्टर सबसे पहले आपने उठाना है लीवरेज। सर तीस दिन के हिसाब से आप लेके चलोगे, आप इस चैप्टर को मात्र दो दिन में खत्म कर लोगे। नंबर दो पे आप उठाएं ई बी आई टी, इस चैप्टर को आप वन डे में, आप थोड़ी आपको स्पीड बढ़ाना होगा और दिमाग भी साथ के साथ चलाना होगा। नंबर तीन पे आप करोगे value of firm, sorry number तीन पे मैंने गलत चैप्टर लिख दिया, कॉस्ट ऑफ कैपिटल। ये टाइम टेकिंग है, फिर भी आप कोशिश करो तीन दिन में खत्म करने को, ठीक है। नंबर चार पे आप उठाना वैल्यू ऑफ फर्म, इसे दो दिन में खत्म करो। इसके अंदर, इसके बाद यहाँ पे एक ही चैप्टर है डिविडेंड, इसमें थोड़ा तीन दिन लो, तीन मेथड है, तीनों मेथड को अलग-अलग पूरे दिन में मैक्सिमम क्वेश्चन करो। प्रैक्टिस कैसे करना है सर? प्रैक्टिस करने के लिए जो मेरी वीडियोस पड़ी हुई हैं यूट्यूब पे उससे करिए, और जो बच्चा पेड है, जो क्लासरूम में वीडियो कराए रखी है उससे करिए, बुक और प्लस आपने टेन ईयर भी लेना है। टेन ईयर नहीं लोगे फिर देखो आपको कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। और टेन ईयर कौन सा लेना है सर? शिवदास का ले लो आप, आप कहीं भी नियर बाय शॉप पे जाके ले सकते हो, चाहे बच्चा bcom प्रोग्राम का हो चाहे बच्चा bcom ऑनर्स का। टाइम नहीं बचा, टाइम रेत की तरह फिसल रहा है आपके हाथ से, इस बात का ध्यान रखिएगा, टाइम बिल्कुल निकलता जा रहा है। इसके बाद हम यूनिट नंबर 5 पे बात करें तो इसके अंदर कुछ चैप्टर प्रायोरिटी बेसिस पे कर लीजिए, दैट इज वर्किंग कैपिटल, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं, और एक है हमारा वर्किंग कैपिटल के अलावा ऑपरेटिंग साइकिल, इसे कर लीजिए। इसके बाद आपको करने के बाद यूनिट नंबर 2 उठाना है, दैट इज कैपिटल बजटिंग। इसमें आपको कम से कम 8 से 10 दिन देने पड़ सकते हैं, 8 से 10 दिन। सर ये दोनों चैप्टर कितने दिन में हो जाएगा? ये दोनों चैप्टर आपके 3 दिन में बड़े आसानी से हो जाएंगे। तो देखिए तीन और, अ, तीन और तीन छः, दो आठ, तीन ग्यारह, ग्यारह और तीन आपके चौदह, चौदह और दस चौबीस, यही चौबीस पच्चीस दिन मोटा मोटी बचे हैं, जिसमें हमारे ये वाले चैप्टर पूरा थ्योरी का है, एक प्रैक्टिकल का है, that is principle, uh, sorry, uh, time value of money, जो मैथमेटिक्स ऑफ फाइनेंस ही समझ लो एक तरीके से, और कुछ एक चैप्टर इसमें पेंडिंग बच जाएंगे जिसे हम रैपिडली कवर करेंगे। ये रहना चाहिए आपका स्ट्रेटेजी। कितने घंटे पढ़ने पड़ेंगे? कम से कम मिनिमम आपको अब 2 से 2.5 घंटे देने पड़ेंगे, अदरवाइज कोई चारा नहीं है, ठीक है। 2 से 2.5 घंटे आपको देने पड़ेंगे इन सब्जेक्ट में, चाहे बच्चा bcom प्रोग्राम का ऑनर्स का हो। मैंने सारे सब्जेक्ट्स के यूट्यूब पे जो है वीडियो मैं रेगुलर बेसिस पे मैंने लीवरेज का वीडियो डाल दिया है, ईबीआईटी पे डाल दिया है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल पे, ईबीआईटी पे डल रहा है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल डल चुका है। काफी बच्चों का कहना होता है सर जो पुरानी वीडियो है क्या देख सकते हैं? बिल्कुल आप देख सकते हैं, बस पुराने वीडियो के क्वेश्चंस कुछ और होंगे और अब मैं नए क्वेश्चंस करा रहा हूं नए पैटर्न पे, वो सारी चीजें वो अलग होगा। तो नए पैटर्न पे करेंगे तो वो ज्यादा बेटर रहेगा, पूरा सिस्टमेटिक रहेगा। जितने बच्चे नए ज्वाइन होते हैं मैं उनकी भी बात कर रहा हूं। दूसरी बात सर, कुछ बच्चों का कहना है यहाँ पे कि सर जो ये आप यूनिट या चैप्टर लिख रहे हो वो चैप्टर हमारी किताब में कई बार नहीं मिल रहा। तो मैं बता दूं आपको कौन-कौन से चैप्टर नहीं मिल रहा। ये यूनिट को फाइनेंशियल डिसीजन के नाम से बोला जाता है, थर्ड यूनिट को फाइनेंशियल डिसीजन के नाम से बोला जाता है, और उसी में पूरे के पूरे टॉपिक वाइज चैप्टर बना के दिए हुए हैं। वैल्यू ऑफ फर्म को थ्योरी ऑफ कैपिटल स्ट्रक्चर के नाम से जाना जाता है। तो एक दो चैप्टर आपका डिफर्ड होगा, ठीक है ना। तो ये हमारा financial management है, जिसके लिए आपको डेली मैं मिनिमम बोल के चलूंगा कम से कम 2 घंटे। अगर एक दिन आपने 2 घंटे नहीं दिया तो समझ जाइएगा आप पीछे जा रहे हो सब्जेक्ट के अंदर। तो एक तो ये सबसे पहले semester 5, साथ के साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम बच्चों के साथ है कि भैया income tax. मैंने कुछ बच्चों का ऐसा भी देखा कि उनका financial management भी है और income tax भी है।
बच्चा सिर्फ और सिर्फ हमसे income tax पढ़ रहा है। मैंने बोला financial management भाई सर वो मैं कर लूंगा, पहले income tax, क्योंकि एक बार बच्चा income tax में फेल हो गया है और फेल होने के बाद मन में डर बैठ गया है, तो वो सोच रहा है सर income tax निकल जाए तो झंझट खत्म होगा, बच जाएंगे। लेकिन आपका हर एक सब्जेक्ट का पांचवें सेमेस्टर में उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना कि आप जिसमें फेल हुए हो, क्योंकि एक भी सब्जेक्ट में फेल होने का मतलब आप फेल ही माने जाओगे, इस बात का ध्यान रखना। और उसके साथ साथ ना वहां आपके मार्कशीट पे भी लिख दिया जाता है कि ये रिपीट करा है बच्चों ने, वो पता चल जाता है हमें, ठीक है। अब सर income tax की बात करें तो पहले मैं यूनिट वाइज आपको थोड़ा एक्सप्लेनेशन ठीक से दे देता हूं, क्योंकि मैंने अभी से पहले, और इसमें सबसे बड़ी बात दिक्कत आ रही है कि income tax कैसे पढ़ें, नहीं पढ़ें, क्या amendement है, नहीं amendement है, वो सारी चीजें इसमें गिवन है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं sir unit one. Unit one sir unit one की आप बात कर रहे हो तो यूनिट वन में क्या-क्या चीजें हैं। अब दिन का देखो income tax में बैक नहीं है, वो तो एफएम वाले वीडियो देख के यहाँ से छोड़ सकते हैं और अपना वो देखेंगे। अब मैं सारी बातें income tax की करने वाला हूँ और पीछे वाली वीडियो को जो पेड कोर्स लेना चाहता है 500 का पेड कोर्स है, उसके अंदर लाइव क्लास अभी कैपिटल बजटिंग चल रहा है और उसके अंदर जो 30 घंटे वाली मैंने वीडियो बोला है वो ऑलरेडी हमने डाल दी है, वो 30 घंटे में पूरा सिलेबस, तो मैं 2 घंटे कह रहा हूँ, 60 घंटे उसमें सब कुछ हो जाएगा आपका कंप्लीट। यूनिट नंबर 1 में सबसे पहला पार्ट है हमारा सर इंट्रोडक्शन। नंबर 2 है हमारा सर रेजिडेंशियल स्टेटस। ये आपका यूनिट नंबर 1 है पूरा, ये आपका पूरा यूनिट नंबर 1 है और इसके अंदर कोई भी चेंजेस नहीं है, मैं ये बताते जा रहा हूं, चेंज नहीं है सर। इसके अंदर जो हमारा ये चैप्टर है, इसके चैप्टर 1 में ही स्लैब रेट है। स्लैब रेट में कोई, आ, बदलाव नहीं है, सिर्फ चेंज जो आया है वो आया है हमारे सरचार्ज में, सिर्फ चेंज आया है इसके अंदर सरचार्ज में, और सरचार्ज आपके सिलेबस में नहीं पूछा जाता है, तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि इस यूनिट में आपके लिए चेंज नहीं है। चेंज है सरचार्ज वाले पोर्शन के अंदर कि जो कैपिटल गेन का पोर्शन था उस कैपिटल गेन पे पहले 37% का टैक्स लगाया जाता था, जो 112 सेक्शन वाला है, अब वो थोड़ा वो चेंज है, तो उसमें आपको बिल्कुल नहीं देखना। रेजिडेंशियल स्टेटस आपको पहले से आता है तो मात्र क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए और सारे वही कंडीशन देखिए, जैसे कि आपका six A, six A, six B था कि एक सौ, एक सौ बयासी दिन इंडिया में होना चाहिए या 365 दिन, ती-, अ, 730 दिन, जो भी था वो सारी चीजें पढ़ना है। सर यूनिट नंबर 2 जो है आपका, that is, इसको रखा गया है सैलरी में।
सैलरी जो सबसे मेन चैप्टर होता है सैलरी, सर इसके अंदर कुछ चेंज आया है क्या? जी हाँ, इसमें चेंज आया है। सर क्या चेंज आया है और कैसे करना है चेंज, इसके अंदर मैं ओरली बता देता हूं, आप ढूंढ पाओ इंटरनेट पर तो ढूंढ लीजिएगा, अदरवाइज मैं पूरा के पूरे क्वेश्चंस में एक्सप्लेनेशन करके करवाऊंगा। जो इसमें चेंज आया हुआ है वो चेंज आया हुआ है कोविड नाइनटीन वाले amendement में, यानी परक्विजिट्स वाले पार्ट में। जब एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय की बीमारी पे खर्च करता है कोविड नाइनटीन में, तो क्या वो एम्प्लॉय के हैंड में टैक्सेबल होगा, और अगर टैक्सेबल नहीं होगा तो क्या-क्या कंडीशन है, वहां इसमें बस चेंज आया है। सैलरी में यही चेंज है, इसके अलावा कोई चेंज नहीं है। आपका आरपीएफ हो, आरएफए हो, या फिर, अ, एचआरए हो, या फिर आपका कोई अदर परक्विजिट में चेंज नहीं है। चेंज है और सिर्फ चेंज किसमें है सर? कोविड नाइनटीन में। तो जिनके पास और नई बुक है नहीं मार्केट में अवेलेबल, देखो एक बुक ये है जो कि है ग्री, अ, सिंघानिया का, वीके सिंघानिया, जिसपे आप देख भी सकते हो। जो मैं चेंज ये बता रहा हूँ तेईस में इस एडिशन का आया है, दिल्ली यूनिवर्सिटी की ही बुक होती है बेसिकली, वो ज्यादा से ज्यादा बच्चे पढ़ते हैं, या ये ग्रेस हाउस। तो जितने इसमें चेंजेस है, चेंजेस ऐसे नहीं पता चलता क्योंकि अब देखो सीए के अंदर कुछ और होता है और इसमें तो मुझे ये सारी बुक्स में पहले ढूंढना पड़ता है, छांटना पड़ता है कि भाई बच्चों के किन किन चीजों में चेंज है, सारे प्रोविजन मिलाना पड़ता है, उसके बाद amendement दे सकते हैं। इसलिए मैं income tax की वीडियो डाल नहीं रहा था जब तक हंड्रेड परसेंट सारी चीजें श्योरिटी ना हो जाए कि क्या एक्ट आपके ऊपर amendement लग रहा है, क्या दिल्ली यूनिवर्सिटी में आ रहा है, नहीं आ रहा है, प्रॉपर देख के बताना पड़ता है। ऐसा नहीं कि सिर्फ हमने बता दिया चलो ये चीज चेंज है, ठीक है ना। यूनिट नंबर थ्री, हाँ इसके अंदर कुछ यूनिट आगे पीछे हो सकता है, उसका ध्यान दीजिएगा बस। Number one house property, number दो कैपिटल गेन। सर इसके अंदर एक भी चेंजेस नहीं है तो आप इस चैप्टर को तो कर ही सकते हैं। बस कैपिटल गेन के अंदर इंडेक्सेशन वाला रेट बनेगा, जो पहले एक सौ सत्रह था वो एक सौ तैंतीस हो जाएगा, जो कि इंडेक्सेशन करते हैं, मतलब कि सीओआई जो हम निकालते हैं, जो कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट वगैरह जो करते हैं वहां चेंज है, बाकी ऐसा कोई चेंज नहीं है। बस रेट में थोड़ा चेंज है, जो कि रेट आपके एग्जाम में पूछे नहीं जाते जनरली। सर इसके बाद यूनिट नंबर पांच, सॉरी यूनिट नंबर चार, यहां पे मैं तीन चैप्टर रखना चाहूंगा। नंबर वन other source, number दो set off, number three carry forward. इसके अंदर चेंजेस आया हुआ है। सर इसमें किसमें amendement है? Sir set off carry forward इन सब में नहीं है, सिर्फ amendement में टिक लगा देता हूं। इस वाले पोर्शन में amendement कह लो, चेंज कह लो, आया हुआ है। सिंपल सी बात है। इस वाले में क्या वो भी कोविड नाइनटीन से रिलेटेड ही है कि अगर मैं किसी को पैसे देता हूं तो वो गिफ्ट माना जाता है। तो गिफ्ट अगर कोविड नाइनटीन के सिचुएशन में हमने किसी को दिया है पैसे उसके इलाज के लिए, तो उसका क्या प्रोविजन है, वो चेंज आ गया है। ठीक है, इसके बाद फाइनली लास्ट है हमारा, लास्ट यूनिट नंबर फाइव। वैसे फाइव तो और कुछ होना चाहिए, मैंने अपने हिसाब से लिखा है। दैट इज मैं लिख देता हूं क्या होगा सर फाइव में, या मैं चैप्टर कह लो फाइव कह लो, मैं दैट इज इसमें डिडक्शन रखना चाह रहा हूं, ठीक है ना। सर डिडक्शन में कोई चेंजेस है? आ, एक बार ना यूनिट ना ये ऊपर नीचे हो रखा है, आगे पीछे गलत भी हो सकता है, तो आप यूनिट को मत देखिएगा, मैंने अपने हिसाब से बना दिया, आप चैप्टर को फोकस करिएगा, ठीक है। डिडक्शन चैप्टर है जहां पे आपका एटी सी से लेके एटी यू तक डिडक्शन होते हैं। सर इसमें भी चेंज है, इसमें चेंज है। सर कहां पे है चेंज? इसमें सी सी डी टू और हमारे अग्निवीर का एटी सी सी एच आया हुआ है, तो कुछ चेंजेस है यहाँ पे। एटी डबल यू या एटी डी डी यू वहां पे चेंजेस है। तो मैं चेंजेस एक बार में नहीं बताऊंगा, चेंजेस जैसे जैसे होंगे सारे कंप्लीट नोट्स बना के फिर उसके अकॉर्डिंग डालूंगा। एक लास्ट चैप्टर बच गया, दैट इज हमारा बच गया कौन सा चैप्टर सर? बच गया हमारा P G B P, P P business, P G B P profit gain and business and profession, जो कि बहुत बड़ा चैप्टर है और पिछली बार प्रोग्राम के अंदर इसमें से क्वेश्चन डायरेक्टली पंद्रह नंबर का पूछ लिया गया था, बच्चे वहां पे बहुत परेशान हुए थे। सर इसके अंदर भी थोड़ा सा चेंज आया हुआ है, जो कि डॉक्टर वगैरह को कमीशन दिए जाते थे वो कमीशन इलीगल एक्सपेंस के कैटेगरी में रख दिया गया, थोड़ा चेंज है, इसमें भी चेंज है। तो मैंने मोटा मोटी बता दिया कि किसमें चेंजेस है और किसमें नहीं है। आप समझ चुके होंगे किसमें चेंज आ रहा है और किसमें नहीं आ रहा होगा। सर यूट्यूब पे कब वीडियो आएगा? यूट्यूब पे अभी कैपिटल गेन चल रहा है, जिसमें चेंजेस जितने भी वीडियो मैंने यूट्यूब पे डाला है वो वीडियो आपके amendement थे ही नहीं उसमें, वो मैं डालता जा रहा हूं अभी फटाफट से।
जिसमें amendement होगा तो जैसे जैसे, क्योंकि रेगुलर वीडियो डल रहा है उसके अकॉर्डिंग हो जाएगा। अब बात करते हैं सर, क्योंकि वीडियो डालना जो है वो मेरे हाथ में नहीं होता, डेली एफएम के भी डाल रहे हैं, एफएम के साथ मैनेजमेंट अकाउंट का भी डल रहा है, तो आप देखोगे डेली आप काउंट करना कितने वीडियो डलती है, तो उसमें कितना एफर्ट लगता है वो आप भी समझ पाओगे, ठीक है ना। इसके बाद हम बात करते हैं सर यूट्यूब पे क्या amendement आएंगे? सर बिल्कुल आएंगे, लेकिन कोई डेट अभी मैं फिक्स स्पेसिफिक नहीं बता सकता कि कब तक आएंगे amendement, और आपके पास समय कम है, उसको आपको मैनेज करना होगा। मैं कहूंगा कि यूट्यूब पे amendement आएगा, लेकिन मैं डेट स्पेसिफाई नहीं कर पाऊंगा क्योंकि मुझे कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी करवाने हैं। income tax में मैं क्या-क्या कराऊंगा, income tax में क्या-क्या कराऊंगा। नंबर वन, जितने भी amendement है। नंबर टू, लास्ट ईयर के जो पेपर थे, ये दो टॉपिक बिल्कुल लेटेस्ट रिकॉर्डिंग होगी और इसको हम करेंगे। कब आएगा यूट्यूब पे, मैं रिकॉर्डिंग तो जल्दी से जल्दी कर दूंगा और कोशिश रहेगी जल्दी से जल्दी डलवा दिया जाए। अब जो बच्चे हमारे पास ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, चाहे बच्चा financial management पढ़ रहा हो, चाहे बच्चा income tax पढ़ रहा हो, क्योंकि बहुत बच्चे income tax में एनरोल हुए हैं इस बार, क्योंकि मार्केट में अब टेन ईयर, हाँ टेन ईयर की भी बात कर लूं, कोई टेन ईयर नहीं अवेलेबल है मार्केट में, मैं पहले आपको क्लियर कर दूं। जो पुराने वाला टेन ईयर है वही आएगा, उसके अंदर पेपर अटैच होके आएगा, पेपर का सॉल्यूशन मैंने कर दिया है, टाइप होने के लिए गया हुआ है, आएगा तो मैं वैसे ही फ्री में पीडीएफ दे दूंगा, कोई आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। इसके बाद एफएम के अंदर पूरा का पूरा सिलेबस ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है। इसका हमने टारगेट रखा है कि भैया तीस घंटे में खत्म हो जाए, जो एप्लीकेशन पे एक सिस्टमेटिक पूरा फोल्डर बना दिया है। income tax के अंदर काफी वीडियो है, इसके अंदर भी स्टार वाला काम स्टार्ट हो गया है, जो है कौन सी वीडियो देखना है कॉन्सेप्ट, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना, पुराना जब सब्जेक्ट होता है हम पढ़ तो लेते हैं, पढ़ने के बाद फिर हमारा इतना ज्यादा मन नहीं करता उसमें जितना हमने सेमेस्टर तीन में मन लगा के पढ़ा होगा, ये आप भी जानते हो। स्टार लग चुका है सर। amendement इसके अंदर सारी चीजें amendement वगैरह इसके अंदर अभी नहीं डाला है। जो बच्चे अब एनरोल कर लेंगे उनको लाइव में सारी amendement मिल जाएगा, जो बाद में एनरोल करेंगे उसको रिकॉर्डेड जैसे यूट्यूब पे मिलता है वैसे ही मिल जाएगा। सर कोर्स का प्राइस financial management का ये भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया, पूछ लो। income tax में कुछ टाइपिंग वगैरह में एक्सेसिव जा रहा है, ये भी आप जिसको कोर्स बाय करना है, मैं हर बच्चों को नहीं बोल रहा क्योंकि हमारे पास तो सारा है सर, मैनेजमेंट अकाउंट है, बिजनेस मैथ्स भी है, बिजनेस स्टैट्स भी है, ये पैंतालीस घंटे में कंप्लीट हो रहा है, मैनेजमेंट अकाउंट भी है, ये भी कंप्लीट हो रहा है। तो जिस बच्चे को, जिस स्टूडेंट को ये डाउट है कि सर इसको कैसे किया जाए, तो मैं उन बच्चों के लिए बोलना चाहूंगा वेरी सिंपल कि आपको डेली दो घंटे एफएम और दो घंटे income tax या एक घंटा एटलीस्ट income tax को देना पड़ेगा। नहीं तो एक भी पेपर में अगर फिर से कुछ दिक्कत गड़बड़ हो जाए, भगवान ना करे ऐसा ना हो, कि अगर हो जाता है तो आपका एक साल पूरा बर्बाद होगा। आपने अपने माइंड में जो भी ले रखा हो, चाहे आपने सोचा हो कि भैया हम यूपीएससी की तैयारी करेंगे, चाहे आपने सोचा हो कि हम सीए की तैयारी करेंगे, चाहे गर्ल्स ने सोचा हो कि हम बीएड, देखो बिहार के अंदर इतने सारे जॉब निकले थे अभी, अगर आपने बीएड करा होता तो बच्चों बता रहे थे कि बस फॉर्म भरा था और ऐसे ही उनकी नौकरी लग गई, और पांचवी तक के टीचर्स पढ़ा रहे हैं जो, उनकी बयालीस हजार रुपए सैलरी है वहां पे। तो अभी तो वैकेंसी तो मान के चलो बहुत निकलेंगी अभी तो। तो बीएड कर लिया, करने का सोचा हो, जिसने एमबीए करने का सोचा हो, या जिसने एमकॉम करने का सोचा हो, आगे पीएचडी प्लान कर रहा हो, उन सब के सब की जो एक तरीके से मैं बात करूं ड्रीम है, वो ड्रीम ड्रीम ही रह जाएगा, इस बात का सोच लेना आप, ठीक है ना। बड़ी सीधी सी बात है सर, अगर आप नहीं पढ़ोगे तो एक साल खराब होगा। जो income tax आपका पढ़ने का नहीं मन कर रहा या कोई ऐसा सब्जेक्ट बैक वाला पढ़ने का नहीं मन कर रहा, तो अगले साल जब होगा तब भी आपका पढ़ने का नहीं मन पड़ेगा और आपका ग्रेजुएशन पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। अब बच्चे का कहना है कि सर हमारे कुछ पेपर क्लैश हो रहे हैं इसके बीच में, तो मैं कहूंगा जो क्लैश हो रहा है उस पेपर को आप छोड़िए, पहले इस पेपर को करिए। semester 5 वाले बच्चे, अगर 3 वाला बच्चा है तो कर सकता है, एक वाला बच्चा है तो कर सकता है उस पेपर को, bcom वाले एक पेपर को छोड़ के, क्योंकि उसे आगे अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी। लेकिन इसमें कोई अपॉर्चुनिटी है, इसमें कोई पेपर मिस करने की कोशिश मत करना आप, ठीक है। तो होपफुली आपको सारी चीजें समझ में आया होगा। जिस बच्चे को कोर्स ज्वाइन करना है, नॉर्मली एफएम का कोर्स अगर प्राइस बताऊं तो पाँच सौ रुपए का कोर्स होता है, और income tax का जो प्राइस बताऊं वो भी छह सात सौ रुपए का कोर्स होता है, वो I don't know कितने का भी चल रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, आपको अगर ज्वाइन करना है थर्टी आवर वाली क्लास फटाफट से आप ज्वाइन करके कर सकते हैं। income tax के amendement सोच रहे हैं कि लाइव लेंगे, सारी चीजें मिल जाएगा, फटाफट आप कर सकते हैं। दूसरी बात रही, अगर आप यूट्यूब पे करना चाहते हैं तो यूट्यूब पे भी सारी वीडियो आएगा, लेकिन आप अगर मुझसे ये पूछते हैं कि सर यूट्यूब पे किस दिन कौन सी वीडियो आएगा, तो वो बताना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अभी तो कैपिटल गेन का ही मेरे ख्याल सत्रह अठारह पार्ट चल रहे हैं, और कैपिटल गेन के बाद फिर हम डालना चालू करेंगे जिसमें amendement नहीं है, जैसे सेटअप एंड कैरी फॉरवर्ड, और उसके बाद जैसे कि आपका, और जिसमें amendement नहीं है पहले हम वो डाल के खत्म कर देंगे, क्योंकि बच्चा उसको तो प्रैक्टिस कर ले एटलीस्ट। मैं पहले amendement डाल दूंगा, amendement तभी समझ में आएगा जब पूरा चैप्टर आपको आता होगा पहले से, क्योंकि मैं सिर्फ amendement वाले पोर्शन को लेके चलूंगा। जो स्लैब रेट है जो पहले किया था वही सेम है, सरचार्ज आपके सिलेबस में नहीं आता तो उसके फोकस मत करिएगा, वहां जो चेंजेस है, ठीक है। काफी बच्चे क्या करते हैं income tax के अंदर गूगल करते हैं कि क्या amendement है du के पेपर में, कुछ नहीं मिलेगा। गूगल पे हमेशा हमेशा मैक्सिमम टाइम तक आंसर गलत होता है, क्योंकि amendement गूगल पे वो हिस्ट्री वाली चीजें आपको करेक्ट आंसर दे देगा, लेकिन जो चेंज होते रहता है, अपडेट होते रहता है, उनका अपडेशन में कंफ्यूज हो जाओगे।
एक बार सर्च करोगे कुछ आएगा, दूसरी बार सर्च करोगे कुछ आएगा, सेम चैट जीपीटी से एक बार सर्च करोगे तो फिर आप परेशान हो जाओगे। एक बच्चे का मेरे पास क्वेरी भी आया कि सर मैंने ये करा है, एक बार चैट जीपीटी पे ये आंसर आ रहा है, एक बार ये आ रहा है, आप प्लीज करके दे दो, सैलरी का क्वेश्चन था ऑल, ऑल दोज का, ठीक है। तो होपफुली आपको सारी चीजें ये समझ में आई होगी जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, और आप बिल्कुल सीरियस होके पढ़ें। मेरा यही कहना है कि आप बिल्कुल भी वक्त बर्बाद ना करें। मैंने income tax का भी आपको यूनिट बता दिया है, होपफुली आपको दिक्कत ना हो, क्या-क्या चेंजेस है नहीं है, और कोर्सेज के बारे में भी बता दिया है। मैं, मेरा ये मानना है, देखो मैं फ्री, मैं आपको ये नहीं कह सकता कि आप ना 500 मतलब कि यूट्यूब पे, अ, फ्री क्लास डलेगी या नहीं डलेगी। आप बहुत बच्चों का मानना होता है कि सर यूट्यूब पे डाल दो, यूट्यूब पे डाल दो, डेफिनेटली मैं डाल दूंगा, लेकिन आप एक चीज डिसाइड करिएगा कि आपके लिए ये टाइम जो है वो इंपॉर्टेंट है या मनी इंपॉर्टेंट है। और मनी और टाइम में देखा जाए तो ये तो जो फीस मैंने रखी है कि 500 या जो भी रखी है व्हाटएवर का, ज्यादा कम ये मैं नहीं कह रहा कि वो आप, अगर आपका एक भी कुछ भी दिक्कत हो जाता है एग्जाम में तो फिर आपको जिंदगी भर मलाल रहेगा। मैं अपनी बात कहता हूं कि मैं एक बार 8th क्लास में था अपने टाइम पे, तो उस टाइम पे जो पेपर था ना 8th क्लास में, अब तो बहुत सारे सिनेरियो चेंज हो गया है, तो एक सैंपल पेपर आया करता था, दैट इज, uh, गैस पेपर कह लो या फिर सैंपल पेपर कह लो। और मैंने अपने टाइम पे, uh, जो जहाँ कोचिंग लेता था मैं 8th क्लास के अंदर मैं पढ़ता था, फिर बुक के भी सारे क्वेश्चंस किए थे इवन दो, लेकिन मैंने सैंपल पेपर सिर्फ 3 रुपए की वजह से, उस टाइम 3 रुपए ज्यादा था तो मुझे याद नहीं, गोल्डन सैंपल पेपर ऐसे आता था, Neena guide golden sample paper, JPS का सैंपल पेपर आता था, तो 3 रुपए मैंने बोला सर कम कर लो, दुकानदार को बोला भैया कम कर लो, उन्होंने नहीं किया, मैंने 3 रुपए के लिए मैंने छोड़ दिया। और उस सैंपल पेपर के पहले क्वेश्चंस में वो क्वेश्चंस आया हुआ था जो कि एग्जाम में था, और एग्जाम में मैं गलत करके आया क्वेश्चन, अच्छे से नहीं करा, जिसका मुझे रिजल्ट क्या मिला, मेरे मैथ्स में 8th क्लास के अंदर कंपार्टमेंट आ गई, और वो सिर्फ 3 रुपए के चक्कर में मेरी कंपार्टमेंट आ गई। उस चीज को मैं आज तक जीवन भर नहीं भूल पाया हूं कि काश मैं वो सैंपल पेपर उस दिन ले लेता तो फिर हो जाता। उसके बाद मैंने आज तक नहीं सोचा कि ये किताब कितने का है, डिस्काउंट है, नहीं दे रहा तो लेके आना है, भले मैं उस चीज को पढ़ूं या ना पढ़ूं, लेकिन जीवन में ये नहीं चाहता कि मेरा क्या नुकसान हो जाए कुछ पैसों की वजह से, क्योंकि ये सारी चीजें आपको रिटर्न बैक मिलने वाला है। तो होपफुली मेरी बातों को आप समझ रहे होगे, इंपॉर्टेंस टाइम और मनी को, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। income tax की वीडियो डल रही है, एफएम semester 5 वाले बच्चे अलर्ट रहें, और 3 वाले बच्चे देख रहे हैं तो वो भी अलर्ट रहें। भैया तुम्हारे पास ऐसा नहीं कि एक मौका है तो आप लापरवाही करोगे, आप पढ़ने लग जाओ। Thank you so much. Channel को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, भाई लाइक जरूर कर दें आप। मैंने बोला है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग का मैं तभी वीडियो डालूंगा, जो पिछला एक वीडियो डाला था वहां पे 600 लाइक अप्रॉक्स आ चुका है, मैंने हजार लाइक का टारगेट रखा है, जिस दिन होगा उस दिन मैं पीओएम का डालना चालू कर दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।